Good evening all of you, मैं विजय और आप देख रहे हैं बैंको कैरियर एकेडमी के यूट्यूब चैनल को। आज अपन महत्वपूर्ण जो करंट अफेयर हैं 20 और 21 अप्रैल के वो देखने जा रहे हैं। तो इस सेशन के अंदर अपन जो है वो क्या देखने वाले हैं मुख्य तौर पर ये कुछ समराइज किया गया है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट को देखेंगे, हैनले पासपोर्ट इंडेक्स को देखेंगे, इकोसाइड बिल किसने जारी जारी किया है, इंजेनविटी है, ल्यूना 25 है, father of Indian banking reform कौन रहे हैं, जेंडर डायलॉग प्रोग्राम जो है वो अभी हुआ है वो किससे संबंधित है। इसके बाद में सैचुरेटेड जो oxygen based supplementary oxygen delivery system किसने डेवलप किया है। तो ये वो कुछ महत्वपूर्ण एलिमेंट्री जो है वो पॉइंट्स आपको मैंने बताए हैं जो इस सेशन के अंदर मैं डिस्कस करूंगा। इसके अलावा और भी बहुत महत्वपूर्ण जानकारियां हैं जो सेशन में आपको जानकारी जो है वो मेरे द्वारा दी जाएगी। तो अपन आज जो है वो पहले अपने जो है वो क्वेश्चन पे चलते हैं। तो आज का अपना पहला सवाल है, चार्ल्स गैस्के जिन्हें चक के नाम से भी जाना जाता था, इनका निधन इक्यासी साल की उम्र में जो है वो अभी निधन हो गया है। वह किस कंपनी के सह संस्थापक रहे हुए हैं? एचपी के, लिंक्डइन, एडोब या फिर एनवीडिया? तो ये एडोब कंपनी के को फाउंडर रहे हुए हैं और इन्होंने देखो पीडीएफ वाले सिस्टम को इन्होंने डेवलप किया था। पीडीएफ का मतलब यहाँ पे जो है वो क्या है, पोर्टेबल, डी का मतलब है डॉक्यूमेंट और एफ का मतलब है यहाँ पे फॉर्मेट। तो पीडीएफ को जो है वो सिस्टम को डेवलप करने में भी इनका जो है वो अहम योगदान रहा है। तो इस जो है वो सवाल का जवाब आपका क्या रहने वाला है, एडोब इसका आंसर यहाँ पे सही है। क्वेश्चन नंबर सेकंड को देखते हैं। आरबीआई ने असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनियों के कामकाज की समीक्षा के लिए छह सदस्यीय जो है वो समिति गठित की है। इस समिति का आपको अध्यक्ष पूछा गया है। देखो इस साल का बजट यदि आपने पढ़ा है तो एआरसी को जो है वो यहाँ पे एक नए फॉर्मेट यानी बैड बैंक्स के तौर पर भारत में जो है वो गठित किया जा रहा है। तो इनके कार्य जो है की समीक्षा के लिए एक समिति गठित की गई है और उसके मुखिया किसको बनाया गया है, दीपाली पंत जोशी, सुदर्शन सेन, अनिल कुमार शर्मा, मृदुला सागर। तो आपका जवाब यहाँ पे क्या रहने वाला है, सुदर्शन सेन को यहाँ पे इस जो है समिति का मुखिया बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। सुमित्रा भावे जो है उनका पैसा पूछा गया है, यानी वो किस प्रोफेशन से जुड़ी हुई थी जिनकी हाल ही के अंदर मृत्यु हो गई है। तो इनको कई नेशनल अवार्ड जो है वो राष्ट्रीय स्तर पे मिल चुके हैं। फिल्म मेकर है, इकोनॉमिस्ट है, राइटर है या स्पोर्ट्स वुमेन है। तो इसका जवाब आपका क्या रहने वाला है, ये फिल्म मेकर है और बेसिकली ये कौन सी भाषा की फिल्म जो है वो बनाती थी, मराठी भाषा की फिल्मों से ये जुड़ी हुई थी यहाँ पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। संयुक्त राष्ट्र चीनी भाषा दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो चीनी भाषा का ये दिवस यूएनओ के द्वारा 18 अप्रैल को, 19 अप्रैल, 21 अप्रैल या फिर 20 अप्रैल। तो कब मनाया जाता है? 20 अप्रैल को ये दिवस जो है वो मनाया जाता है। आज का अगला सवाल है अपना, startup India seeds fund scheme को कितनी राशि आवंटित की गई है? तो ये देखो अभी जो है वो ये लॉन्च किसने किया है ये पूछा जाए तो पीयूष जो है वो गोयल के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। देखो पीयूष गोयल के पास कौन-कौन से मंत्रालय हैं, एक तो कॉमर्स मिनिस्ट्री है इनके पास और एक इनके पास रेलवे मंत्रालय भी इन्हीं के पास है। इसके अलावा इनके पास जो कंज्यूमर अफेयर मिनिस्ट्री है वो भी इन्हीं के पास है। तो ये तीन-तीन मंत्रालय अभी इन्हीं के पास है पीयूष गोयल के पास, और पीयूष गोयल ने ही इस फंड की जो है वो कमेटी की यहाँ पे जो है उद्घाटन किया है इससे संबंधित फंड का। और बताया जा रहा है आने वाले जो है नेक्स्ट फोर इयर्स के अंदर इस फंड के माध्यम से लगभग छत्तीस सौ यानी थ्री सिक्स हंड्रेड यानी थर्टी सिक्स हंड्रेड जो है वो स्टार्टअप्स को ये फ़ायदा जो है वो पहुंचाया जाएगा। तो ये राशि कितनी आवंटित की गई है? 925 करोड़, 900 करोड़, 945 करोड़, 975 करोड़। आंसर क्या रहने वाला है? 945 करोड़ यानी 945 करोड़ जो है इसको आवंटित की गई राशि है। इसके बाद में आज की महत्वपूर्ण जानकारी है, एम नरसिम्हा जो है का निधन चौरानवे वर्ष की आयु में हो गया है। ये फोटो एम नरसिम्हा की है। ये रिजर्व बैंक के जो है वो गवर्नर भी रहे हुए हैं। तो ये रिजर्व बैंक के तेरहवें गवर्नर थे जो यहाँ पे मई जो है वो दो से उन्नीस सौ सतहत्तर से लेकर नवंबर तीस उन्नीस सौ सतहत्तर तक जो है आरबीआई के गवर्नर रहे थे। इनको जो है वो फेमस तौर पर जो है वो आरबीआई के फादर जो है वो यहाँ पे रिफॉर्मर के तौर पर भी देखा जाता है। यहाँ पे बैंकिंग रिफॉर्म्स जो हैं देश के अंदर लाने में इन्होंने काफ़ी अहम भूमिका निभाई है एन नरसिम्हा ने। तो कभी भी आपको यहाँ पे पूछा जाए कि भारतीय बैंकिंग जो यहाँ पे सुधार हैं उसके फादर किसको कहा जाता है, तो एन नरसिम्हा को यहाँ पे बोला जाता है। तो एन नरसिम्हा की हाल ही में मृत्यु हो गई है, जो एक्स गवर्नर आरबीआई के थे यहाँ पे। इसके बाद में अगली महत्वपूर्ण जानकारी जो है वो इंजेन्युइटी को लेकर है। इंजेन्युइटी जो है वो पहला हेलीकॉप्टर है जो है चाँद के ऊपर, चंद्रमा के ऊपर, जिसने जो है वो उड़ान भरी है। तो ये आप देख रहे होंगे यहाँ पे चाँद की धरती पर इसने जो है वो उड़ान भरी थी और लगभग जो है वहाँ की सतह से 10 फीट की ऊंचाई पर ये जो है उनचालीस पॉइंट एक सेकंड जो है वो इसने उड़ान भरी थी वहाँ पे। और ये हेलीकॉप्टर जो है वो सोलर प्लेट्स यानी सोलर पावर एनर्जी के माध्यम से वहाँ पे संचालित हो रहा है।
और इस हेलीकॉप्टर को फिक्स किसके माध्यम से किया गया है? परसिवरेंस रॉवर के माध्यम से फिक्स किया गया है। देखो, ऐसा पहली बार जो है वो हुआ है 118 वर्षों के बाद जो है किसी ग्रह पे जो है वो हेलीकॉप्टर जो है वो उड़ाया गया है। तो ये एक अपने आप में बहुत बड़ा कीर्तिमान है नासा के द्वारा। और पृथ्वी से जो है लगभग ट्वेंटी एट पॉइंट जो है वो नाइन थ्री करोड़ किलोमीटर की जो है दूरी पे ऐसा जो है वो मुकाम नासा ने प्राप्त किया है। तो आप देख सकते हैं कि पृथ्वी से कितनी दूरी पर जो है एक रेगुलेटर या कंट्रोल करते हुए जो है वो इस हेलीकॉप्टर ने उड़ान भरी है, जिसका नाम इंजेन्युइटी है और ये नासा से बिलोंग करता है। तो आने वाले समय के अंदर जो है जितने भी शोध हैं या और देशों के जो मिशन हैं चंद्रमा पे जाने वाले, उनको उनको कॉन्फिडेंस मिलेगा और आने वाले समय में हो सकता है नई नई खोजें वहाँ से निकल कर आए। अगली जानकारी जो है वो Australia India Indo Pacific Ocean Initiative partnership programme को लेकर है और ये इंडो पैसिफिक रीजन से संबंधित है। तो ये यहाँ पे आप देख रहे होंगे, देखो ये तो अपना प्यारा भारत है और ये वाला जो हिस्सा है ऑस्ट्रेलिया है, जो यहाँ पे भी आप साफ-साफ देख रहे होंगे। और जो ये वाला पूरा इलाका यहाँ पे, इसके बीच का जो पूरा इलाका है यहाँ पे, इसको बोलते हैं इंडो पैसिफिक रीजन। तो ये वाला जो येलो कलर का जो एरिया है इसको इंडो पैसिफिक रीजन कहा जाता है। और भारत और ऑस्ट्रेलिया आपस में मिलकर इस क्षेत्र को जो है वो डेवलप कर रही है, विकसित यहाँ पे करने का प्रयास कर रही है। और ऑस्ट्रेलिया ने अपने जो है वो ऑस्ट्रेलियन डॉलर के रूप में 1.4 मिलियन और भारतीय मुद्रा पे देखें तो 8.12 करोड़ रुपए जो है वो इस योजना के लिए हाल ही में दिए हैं। तो यहाँ पे ये ध्यान रखना है आपको कि A I I P O P I P का मतलब क्या है और ये किस क्षेत्र को डेवलप करने के लिए दिए गए हैं यहाँ पे। अगली महत्वपूर्ण जानकारी जो है वो एक स्कीम को लेकर है गवर्नमेंट की, जो ई सी एल जी एस है, यानी emergency credit line guarantee scheme है ये। और इसके तहत जो है वो हेल्थ सेक्टर को अभी जो है वो अलाउ किया गया है, हेल्थ सेक्टर को जोड़ा गया है इस स्कीम के तहत। देखो ये स्कीम अभी जो है वो सरकार ने बताया भी था कि इस स्कीम की अंतिम तिथि जो है वो 30 जून 2021 तक रहने वाली है इस स्कीम की। और ये इसके अलग-अलग वर्जन आए हैं, 1.0, 2.0 और 3.0 वर्जन रहे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे जो कामत कमेटी थी उसके द्वारा ये ट्रैक किया गया कि कौन-कौन से वो स्ट्रेस सेक्टर हैं, हाई स्ट्रेस सेक्टर हैं, जिनको यहाँ पे क्रेडिट की आवश्यकता है, यहाँ पे अतिरिक्त क्रेडिट की आवश्यकता है ताकि वो ग्रो कर पाए यहाँ पे। तो इसी के चलते यहाँ पे जो है वो निर्मला सीतारमन के द्वारा हेल्थ सेक्टर को भी इसमें जो है वो यहाँ पे शामिल किया गया है। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि scope of E C L G S two point zero expanded, यानी इसको विस्तृत कर दिया गया है और हेल्थ सेक्टर और 26 अन्य हाई स्ट्रेस सेक्टर को भी इसमें शामिल किया गया है अभी हाल ही के अंदर।
और वो अब एलिजिबल होंगे E C L G S two point zero के लिए। और S M A one borrowers जो है वो यहाँ पे स्ट्रेस सेक्टर के अंदर है, उनके द्वारा लिया गया लोन यदि special mention account category one के अंदर आ गया है तो उनको भी यहाँ पे सहायता दी जाएगी इसके तहत। देखो एस एम ए जो है वो एक इस तरीके की कैटेगरी है जिसमें जो ऋण लिए गए हैं वो एनपीए होने की कगार पे होते हैं, लेकिन उनको एनपीए नहीं कहा जाता है। यानी ये 31 से 60 दिन की अवधि के लिए यदि ओवरड्यू चल रहा है, किसी का लोन बकाया चल रहा है, तो अपन उसको S M A one category के अंदर रखते हैं और उसको special mention account category one कहा जाता है। तो उस कंडीशन में सरकार यहाँ पे स्ट्रेसफुल कंडीशन में उन उद्योगों की या उन इंडस्ट्रीज की या उन यूनिट्स की जो है वो सरकार इस जो है स्कीम के माध्यम से मदद करने जा रही है और यह स्कीम 30 जून 2021 तक जो है वो भारत के अंदर विद्यमान रहेगी। दूसरी चीज यहाँ पे एक और ध्यान रखनी है आपको कि इस स्कीम के तहत जो है 3 लाख करोड़ रुपए जो है वो सरकार इसके माध्यम से इन उद्योगों को जो है वो मदद कर रही है, इतने रुपए की क्रेडिट यहाँ पे देकर। अगला सवाल डिफेंस सेक्टर से जुड़ा हुआ है, यहाँ पे जानकारी। Indian navy first unit indigenously built advanced light helicopter inter service, जिसको ए एल एच यहाँ पे कहा जाता है। तो भारत में ये स्वदेशी तौर पर निर्मित हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड यानी एच एल के माध्यम से इसको बनाया गया है। और कमीशन कहाँ पे कहा किया गया है, इंडियन नेवल शिप हंसा गोवा के अंदर इसको जो है वहां पे सौंपा गया है। और नेवी के लिए इसका जो कोड है यहाँ पे वो आपको ध्यान रखना है, I N A S three two three इसका जो है कोड है। और ये एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर्स है जिसको I N S हंसा को कमीशन किया गया है यहाँ पे। और ये भारत में पहली बार स्वदेशी तौर पर निर्मित जो है एम के थर्ड सीरीज का ए एल एच जो है वो यहाँ पे है। तो ये एक डिफेंस न्यूज थी। इसके बाद में आगे देखते हैं यहाँ पे। इसके बाद में अगली जानकारी दिवस को लेकर है, world creativity and innovation day. आप यहाँ आपको ध्यान रखना है 21 अप्रैल को यानी आज ही के दिन ये मनाया जाता है। इसको world creativity and innovation day short में हैश डब्ल्यू सी I D यहाँ पे कहा गया है। देखो इसके तहत एक वीक का आयोजन भी किया जा रहा है अप्रैल 15 से 21 के बीच में। और इस दिवस को मनाने के पीछे जो मुख्य उद्देश्य है वहां पे अवेयरनेस क्रिएट करना है, क्रिएटिविटी की जो महत्वता है, इनोवेशंस की जो महत्वता है, उसके लिए क्रिएटिविटी क्रिएट करना यहाँ पे मुख्य उद्देश्य है। यूनाइटेड नेशन ने यह दिवस जो है अप्रैल 2017 से जो है वो रिकॉग्नाइज यहाँ पे किया था विश्व भर के अंदर।
नेक्स्ट जानकारी जो है वो ग्लोबल एनर्जी रिव्यू 2021 को लेकर है। यहाँ पे ये इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जिसका हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पे है, पेरिस फ्रांस के अंदर है, उसके द्वारा ये रिव्यू जो है वो जारी की गई है। ये रिव्यू मूल रूप से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कार्बन के उत्सर्जन के स्तर को यहाँ पे बता रही है, यानी कार्बन एमिशन जो है वो कितना बढ़ने वाला है। तो इस रिपोर्ट में ये बताया गया है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड का जो एमिशन है वो यहाँ पे बढ़ेगा 33 बिलियन टन this year, यानी इस साल लगभग 33 बिलियन टन जो है कार्बन उत्सर्जन जो है वो बढ़ने वाला है। और ये जो है वो ऐसा क्यों हुआ है कि कोल जो इस्तेमाल की जा रही है थर्मल एनर्जी जनरेशंस में, इसकी वजह से ऐसा जो है वो देखने को मिलता है। तो global energy demand is set to increase, और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो एनर्जी की डिमांड है वो 4.6% बढ़ने की यहाँ पे अनुमान है 2021 तक, and led by developing economies pushing it above 2019 level, the report said. और हो सकता है इससे ऊपर भी चली जाए यहाँ पे। और जो विकासशील जो अर्थव्यवस्थाएँ हैं वो इसमें ज़्यादा भूमिका अदा करेंगी, जैसे चाइना है, इंडिया है, उनका जो है वो ज़्यादा रोल जो है वो यहाँ पे रहने वाला है इस तरीके के जो है वो एनर्जी की डिमांड को बढ़ाने में। तो ये एक बहुत बड़ा एक तरीके से अपन देख सकते हैं कि ये चेतावनी भरी स्थिति भी है, क्योंकि यहाँ पे पेरिस एग्रीमेंट के तहत जहाँ पे अमेरिका जो है वो कार्बन एमिशंस को जो है वो कम करने पर जो है वो दबाव बना रहा है चाइना और भारत जैसे देशों के ऊपर, वहीं यहाँ पे ये जो रिपोर्ट है वो ये बताती है कि इस साल ग्लोबल एनर्जी डिमांड बढ़ेगी और कार्बन एमिशन का जो स्तर है वो भी 33 बिलियन टन तक जो है वो यहाँ पे बढ़ने वाला है इस साल। अगला जानकारी जो है वो यहाँ पे राष्ट्रीय दिवस को लेकर है। नेशनल सिविल सर्विस डे जो है वो 21 अप्रैल को ही मनाया जाता है और ये सिविल सर्विस डे जो है वो यहाँ पे जो इस दिन जो है वो मुख्य तौर पर सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा जो है वो एड्रेस किया गया प्रोबेशनर्स जो एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज ऑफिसर्स हैं 1947 के अंदर मैटकैफ हाउस दिल्ली के अंदर, उन्होंने अपनी जो है वो संबोधन में कहा था कि जो सिविल सर्वेंट देश के अंदर हैं वो स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया के तौर पर यहाँ पे जो है वो जाने जाते हैं। तो भारत में हर इक्कीस, हर साल 21 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? नेशनल सिविल सर्विस डे मनाया जाता है। ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, महत्वपूर्ण जानकारी है ये दिवस के तौर पर। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन पे चलेंगे। देखो यहाँ पे हाल ही के अंदर आरबीआई ने ये बोला है कि काउंटर साइक्लिकल कैपिटल बफर, जिसको सीसीवाईबी यहाँ पे कहा जाता है, उसको यहाँ पे आवश्यक नहीं है क्योंकि बुरा समय अभी चल रहा है कोविड नाइन्टीन का, तो उसको लागू करना यहाँ पे जो है वो जरूरी नहीं है, वो लागू नहीं हो पाएगा फिलहाल।
RBI had said the aim of counter cycle capital buffer regime was twofold, यानी इसका दोहरा जो है वो उपयोग यहाँ पे बताया गया है। देखो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि CCYB जो यहाँ पे है, काउंटर साइक्लिकल कैपिटल बफर जो है वो बेसिकली विश्व स्तर पर बेसल थर्ड नियमों का एक हिस्सा है। और इस बेसल थर्ड नियमों के तहत जो ये स्थिति है वो बेसिकली यहाँ पे एडिशनल जो मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट है यहाँ पे, तो एडिशनल मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट यहाँ पे है, उसी को यहाँ पे एक तरीके से अलग जो है वो व्याख्या यहाँ पे की गई है और इसी को CCYB यहाँ पे कहा जाता है। तो पहला जो यहाँ पे जो है वो हिस्सा बताया गया कि it requires bank to build up a buffer of capital in good times, यानी बैंक जो है वो अच्छे समय में अपने लिए पूंजी का जो है वो एक संरक्षण या भंडार जो है वो यहाँ पे उसका निर्माण करें, विच मे बी यूज्ड, और उसका उपयोग जो है वो संभवतया किया जाए to maintain flow of credit to real sector in difficult time. और डिफिकल्ट यानी मुसीबत समय के दौरान जो है वो उसी क्रेडिट का उपयोग जो है वो ऐसे क्षेत्रों को देने में किया जाए जो वास्तव में उन क्षेत्रों की उन क्षेत्रों को जरूरत है क्रेडिट की। दूसरा हिस्सा ये क्या बता रहे हैं कि it achieves it the broader macroprudential goal of restricting the banking sector from indiscriminate lending in the period of excess credit growth that have often been associated with building up the system wide risk. और दूसरा पहलू क्या है कि ये एक तरीके से जो यहाँ पे जो स्ट्रेस का पीरियड है, उस स्ट्रेस वाले पीरियड के दौरान जो है वो बैंकों को ये एक तरीके से रेस्ट्रिक्ट भी करता है कि वो एक तरीके से माहौल में भेदभाव नहीं अपनाए यहाँ पे, या इनडिस्क्रिमिनेट लैंडिंग को जो है वहाँ पे अपनाया जाए उनके द्वारा। तो एक तरीके से जो काउंटर साइक्लिकल बफर है वो एक एडिशनल कैपिटल रिक्वायरमेंट है, मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट, जिसको बैंक किस तरीके से अच्छे समय में बनाएँगे और बुरे समय में उसका इस्तेमाल जो है एक रियल सेक्टर को लेंडिंग में करेंगे, उसी से जुड़ा हुआ पहलू है ये। और उसको आरबीआई ने अभी फिलहाल जो है एक्टिव करने के लिए जो है वो रोक दिया है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन का जो दौर चल रहा है वो पहले से ही तनावपूर्ण बना हुआ है, इसलिए थोड़े समय के लिए इसको रोक दिया गया है। अगली जानकारी देखो यहाँ पे जो है जेंडर डायलॉग प्रोग्राम को लेकर है, यानी जेंडर संवाद कार्यक्रम है। यहाँ पे ग्रामीण मंत्रालय के द्वारा इसको आयोजन किया गया था। तो दीनदयाल अंत्योदय योजना जो है नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन इसको कहते हैं, और I W W A जी यानी initiative for what works to advance women and girls in the economy के संयुक्त जो है वो पहल ये की गई थी और इसका मुख्य उद्देश्य जेंडर मुद्दों पर ध्यान केंद्रित करना है यहाँ पे, यानी जो लिंग विभेदन जो किया जाता है आजीविका बढ़ाने के संदर्भ में यहाँ पे ग्रामीण स्तर पर, तो उसका विभेदन जो है वो यहाँ पे कम रहे, एक समान स्तर पर जो है वो यहाँ पे आय के संसाधनों को या आजीविका के संसाधनों को ग्रामीण स्तर पे जुटाया जाए, उसके लिए ये संवाद जो है यहाँ पे स्थापित किया गया। और ये संवाद को जो है वो स्थापित करने में यहाँ पे D A Y N R L M और जो है यानी अपन कह सकते हैं दूसरे शब्दों में कि ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा इसको शुरू किया गया था अभी हाल ही के अंदर। अगली महत्वपूर्ण जानकारी हैनले पासपोर्ट इंडेक्स को लेकर है। देखो, हैनले पासपोर्ट का हेडक्वार्टर जो इस रिपोर्ट को जारी करता है, हैनले पार्टनर्स एक एजेंसी है, इसका हेडक्वार्टर लंदन यूनाइटेड किंगडम के अंदर है। इस रिपोर्ट में देखो भारत की रैंक कितनी बताई गई है, एटी फोर्थ रैंक यहाँ पे भारत की बताई गई है। इस रिपोर्ट में देखो यहाँ पे क्या बताया गया है कि फर्स्ट पोजीशन पे जापान है, सेकंड पे सिंगापुर, थर्ड पे जर्मनी और साउथ कोरिया दोनों है। लेकिन जहाँ पे आप देखेंगे सबसे बुरे हालात किसके हैं, अफगानिस्तान के हैं, यानी निचले स्तर पर जो है वो अफगानिस्तान यहाँ पे मौजूद है। तो ये इंडेक्स बेसिकली बताती क्या है, the world's most travel friendly passport कौन सा है। तो सबसे ज्यादा जो है ट्रेवल फ्रेंडली पासपोर्ट किसको माना गया है, जापान को, और सबसे बुरे हालात किस पासपोर्ट के हैं, अफगानिस्तान के हैं। जबकि भारत के यहाँ पे स्थान कौन सा है, एटी फोर्थ जो है वो स्थान भारत का यहाँ पे है। आज की अगली जानकारी पे चलते हैं। देखो, प्रियंका बनी अन्नपूर्णा पर जो है फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला ये बन गई है। तो ये महाराष्ट्र के जो है वो महिला हैं, प्रियंका मोहिते इनका नाम है यहाँ पे। और ये दुनिया की दसवीं सबसे ऊँची चोटी अन्नपूर्णा, जो कि यहाँ पे बेसिकली ये चोटी जो है वो कहाँ पे है, नेपाल के अंदर है। तो इस चोटी पे फतेह पाने वाली ये पहली भारतीय महिला बन चुकी है यहाँ पे। और इसकी ऊंचाई जो है वो इस जो है वो श्रृंखला की कितनी है, 8091 मीटर जो है इसकी ऊंचाई बताई जा रही है। इससे पहले जो है वो प्रियंका जो है वो 2013 में सबसे ऊँची चोटी माउंट एवरेस्ट और 2018 में माउंट जो है वो ल्होत्से पर भी फतेह जो है वो कर चुकी है यहाँ पे। तो ये भी यहाँ पे जानकारी दी गई है, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। लेकिन ये जानकारी आपको महत्वपूर्ण यहाँ पे फिलहाल यही है कि अन्नपूर्णा फतेह जो दुनिया, दुनिया की दसवीं सबसे ऊँची चोटी है उस पर प्रियंका मोहिते ने जो है वो यहाँ पे मुकाम हासिल किया है। इसके बाद में जो है वो यहाँ पे सुनील अरोड़ा को जो है वो यहाँ पे जो कि एक्स चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स हैं उनको गोवा का जो है वो नेक्स्ट गवर्नर बनाया जा रहा है। ये जानकारी भी यहाँ पे आपको ध्यान रखनी है।
अगली जानकारी जो है वो ईपीएफओ से जुड़ी हुई है, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन जिसको कहा जाता है। इसका हेडक्वार्टर आपको ध्यान रखना है कहाँ पे है, नई दिल्ली के अंदर इसका मुख्यालय है। देखो इस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो है जो नामांकन हुए हैं वो 20 प्रतिशत जो है वो ज़्यादा हुए हैं यहाँ पे, और इस दौरान बारह पॉइंट सैंतीस लाख सदस्य जो है वो इसमें जोड़े गए हैं। इस साल जनवरी में इसकी तुलना में जो है की जाए तो फरवरी में तीन पॉइंट बावन प्रतिशत जो है वो ज़्यादा नामांकन यहाँ पे हुआ है। देखो ईपीएफओ के अंदर जो है वो खाता खुलाने के लिए यूएएन नंबर होना ज़रूरी है। ये 12 संख्याओं का जो है वो एक कोड होता है यहाँ पे, ये भी ध्यान रखना है आपको। यूएएन नंबर को बोलते हैं यूनिवर्सल, ए का मतलब है अकाउंट और एन का मतलब है नंबर। तो 12 संख्याओं का ये code UAN number EPFO department में यहाँ पे काम आता है। अगली जानकारी आप देख रहे हैं कि डबल म्यूटेंट के कहर के बीच अब चार राज्यों में ट्रिपल म्यूटेंट का भी खुलासा हो गया है। तो अभी तक अपन ये तो सुनते आ रहे थे कि डबल म्यूटेंट जो है वो वायरस जो है वो फैल रहा है और इसी वजह से कोरोना लगातार रफ्तार पकड़ रहा है, लेकिन ये अब एक दुखद सूचना और है कि ट्रिपल म्यूटेंट वायरस भी जो है वो पाया गया है। महाराष्ट्र, दिल्ली, पश्चिम बंगाल और छत्तीसगढ़, इन चार राज्यों के अंदर इसका पता लगाया गया है। यानी ये वो चार राज्य हैं जहां पे ट्रिपल म्यूटेंट वायरस कोविड 19 वायरस का भी खुलासा हुआ है। तो हो सकता है आने वाले समय के अंदर जो है वो और परेशानी जो है वो खड़ी हो सकती है, तो यहाँ पे आपको सजग रहने की आवश्यकता है। इसके बाद में देखो डीआरडीओ ने एक ऑक्सीजन का एक विकल्प यहाँ पे खोजा है जिसको एसपीओ2 यानी ब्लड ऑक्सीजन सैचुरेशंस यहाँ पे कहा गया है। तो डीआरडीओ ने इसकी जो है वो यहाँ पे डिस्कवरी की है, इसको खोजा है यहाँ पे, और ये बेसिकली जो है व्यक्ति को हाइपोक्सिया की स्थिति में जाने से बचाता है। यानी हाइपोक्सिया क्या होती है, जिसमें व्यक्ति जो है धीरे-धीरे मरने की या सुनपन, बेहोशी जैसी स्थिति पैदा हो जाती है, ऑक्सीजन नहीं मिलती है तो, तो हाइपोक्सिया स्थिति से बचाने में इसका उपयोग लाया जाएगा। और बताया जा रहा है कि कोविड 19 में जो ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ रही है उसको भी यहाँ पे उसकी भरपाई करने में भी ये एसपीओ2 जो डीआरडीओ के द्वारा एक विकल्प के तौर पर खोजा गया है उसको यहाँ पे काम में लिया जाएगा। इसके अलावा आपको ध्यान होगा एक ऑक्सीजन जो है वो एक्सप्रेस भी चलाई गई है रोरो के नाम से यहाँ पे। ये बेसिकली किसके द्वारा चलाई गई है ध्यान रखेंगे, इंडियन रेलवे ने जो है वो इसको चलाया है। ये भी एक महत्वपूर्ण जानकारी है यहाँ पे। अगली जानकारी अपनी विश्व प्रेस फ्रीडम इंडेक्स को लेकर है। विश्व प्रेस फ्रीडम इंडेक्स देखो यहाँ पे जो है मूल रूप से किसके द्वारा जारी की जाती है, तो आपको ध्यान रखना है ये रिपोर्ट जो है वो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स इस नामक जो है वो गैर लाभकारी संस्था के द्वारा जारी किया जाता है। तो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स जो है वो संस्था के द्वारा जारी किया गया है। भारत की रैंक पूछी जाए तो 142 यानी जो है एक स्थान पे भारत इसके अंदर है। कितने देशों की रिपोर्ट है? तो 180 देशों की रिपोर्ट ये ध्यान रखनी है आपको। और सबसे ऊपर जो है वो यहाँ पे नॉर्वे है। नॉर्वे के बाद में फिनलैंड और डेनमार्क देश यहाँ पे हैं, यानी सेकंड पे फिनलैंड और थर्ड पे डेनमार्क है यहाँ पे। यदि यहाँ पे आप जो है वो सबसे बुरे हालातों की बात करेंगे, यानी लास्ट पोजीशन यहाँ पे आपको बताई जाए, तो यहाँ पे इरिट्रिया की जो है वो सबसे खराब स्थिति है यहाँ पे। और भारत, ब्राजील और मैक्सिको और रूस के साथ जो है खराब श्रेणी में यहाँ पे रखा गया है। यानी भारत, ब्राजील, मैक्सिको और रूस, ये चार वो देश हैं और इन चारों को एक खराब यानी बैड कैटेगरी के अंदर जो है इस रैंकिंग के अंदर रखा गया है। तो यहाँ पे यही ध्यान रखना है कि ये मूल रूप से ऐसा जो है वो क्यों हुआ है, क्योंकि भारत में जो है वो कश्मीर और छत्तीसगढ़ के कारण जो है वो हालात बिगड़ते हुए यहाँ पे नजर आ रहे हैं मीडिया के। और भाजपा 2019 में भारी जीत के बाद मीडिया पर उसके हिंदू राष्ट्रवादी सरकार होने का प्रचार करने का दबाव बनाया है, ऐसा कारण जो है वो इस संस्था ने बताया है। तो इस वजह से ये स्थिति यहाँ पे जो है वो पैदा हो रही है। तो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स रिपोर्ट में भारत प्रेस फ्रीडम के अंदर जो है 142वें स्थान के ऊपर बना हुआ है। आज की अगली जानकारी अपने जो है वो टीके की जो है वो खराबी यानी इसको वेस्टेज करने के मामले की जो है वो यहाँ पे आंकड़े अभी जो है वो दिए गए हैं। उस मामले में देखो यहाँ पे सबसे जो हालात जो है वो खराब यहाँ पे टीके को खराब करने में है वो तमिलनाडु और हरियाणा की स्थिति जो है वो सबसे खराब रही है। तो आपको पूछा जाए कि भाई जो है वो वैक्सीन टीके को सबसे ज़्यादा खराब किसने किया है, तो तमिलनाडु और हरियाणा के द्वारा किया गया है। यदि आप बड़े राज्यों के हिसाब से देखते हैं तो तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश और गुजरात वो राज्य हैं जिन्होंने वैक्सीन की डोज को यहाँ पे वेस्टेज किया है। यहाँ पे ओवरऑल रैंकिंग में आपको बताई दिया, पहले नंबर पर जो है वो यहाँ पे तमिलनाडु है, तमिलनाडु राज्य सबसे आगे है। उसके बाद में जो है वो हरियाणा ने जो है तमिलनाडु के बाद में हरियाणा राज्य ने सबसे ज़्यादा वेस्टेज यहाँ पे किया है। तो ये बहुत दयनीय स्थिति है कि जब लोगों को बोला जा रहा था कि भाई आप टीका लगवा लीजिए, तब लोगों के अंदर भी रुझान देखने को नहीं मिला और उससे जो टीके मंगाए गए अलग-अलग राज्यों के अंदर उनकी पर्याप्त मात्रा का अपन उपयोग नहीं कर पाए और जो है वो यहाँ पे उनका जो है वो समय रहते जो है उपयोग नहीं होने से वो वेस्टेज जो है वो पूर्णतः यहाँ पे हो गए। तो ये एक बहुत बड़ी स्थिति खराब है। आने वाले समय के अंदर अपनी भी एक जिम्मेदारी बनती है कि जब सरकार बोल रही है टीका लगवाने के लिए तो हमें आगे आके जो है वो टीकाकरण अभियान में सहयोग करना चाहिए। अदरवाइज यही स्थिति जो है वो आगे आने वाले समय में रही तो इसी तरीके से लॉकडाउन या फिर कर्फ्यू जैसी स्थितियां भी जो है वो बनी रह सकती हैं।
देखो, एक रिपोर्ट जो है वो और छापी गई है अभी हाल ही के अंदर और यूएन की ये रिपोर्ट है। बेसिकली यूएन की इस रिपोर्ट में देखो क्या बताया गया है यहाँ पे। इस रिपोर्ट में जो है ये बताया गया है कि भारत और दूसरे जो अन्य देश हैं या दुनिया के और भी जो देश हैं वो इस साल डबल आपदा से जो है वो यहाँ पे ग्रसित रहे हैं। डबल आपदा कौन सी हो गई? एक तो महामारी की आपदा हो गई और दूसरी आपदा मौसम से संबंधित हो गई यहाँ पे। तो यहाँ पे ये समझाना चाह रहे हैं इस रिपोर्ट में कि ये भारत में एक अम्फान नाम का तूफान आया था और उसके चलते 14 अरब डॉलर का नुकसान जो है वो भारत को यहाँ पे हुआ है। तो ऐसे विश्व के अंदर बहुत सारे ऐसे तूफान हैं, जैसे फिलीपींस के अंदर जो है एक वोंगफंग तूफान आया था, उसकी वजह से 1,80,000 लोग अपने घर छोड़ के चले गए। और मई माह के अंदर भारत और बांग्लादेश में करीब 50 लाख लोग अम्फान चक्रवात से प्रभावित रहे। चीन में बाढ़ के कारण 22 लाख लोग जो है वो बेघर हो गए। तो ये एक बहुत बड़ी दुखद स्थिति है कि वातावरणीय जो बदलाव हैं या आपदाएँ हैं उनकी वजह से भी विश्व भर के अंदर जो है वो बहुत बड़ा नुकसान जो है वो इकोनॉमी को यहाँ पे हो रहा है। देखो, इस रिपोर्ट में जो है यहाँ पे आपको क्या ध्यान रखना है कि इस रिपोर्ट में मैन जो है वो हेडिंग जो है वो क्या है, state of the global climate 2020, ये रिपोर्ट का नाम है यहाँ पे। और इस रिपोर्ट को जो है वर्ल्ड मेटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन यानी विश्व मौसम विभाग ने जो है वो इसको जारी किया है और ये एक तरीके से सब्सिडरी ऑर्गेनाइजेशन है यूएनओ की ही। और उसने ये बताया है कि पूरा विश्व इवन भारत भी जो है वो प्राकृतिक आपदाओं से ग्रसित रहा है और आने वाले समय के अंदर ऐसी स्थितियाँ जो है वो और बनी रह सकती हैं और वातावरणीय बदलाव के कारण जो है वो ऐसे आर्थिक नुकसान जो है वो देशों को हो सकते हैं। आज की अगली स्लाइड पे चलते हैं। जीडीपी में जो है वो 2% की गिरावट आ सकती है, ऐसा यहाँ पे मानना है। तो 10% तक जो है वो कर दी गई है जीडीपी की ग्रोथ भारत की। 12.6% अनुमान जो है वो नोमुरा ने लगाया है। नोमुरा ने देखो पहले जो है वो कितना बताया था, 13.5% बताया था और अभी घटा के 12.6% कर दिया है, जबकि जेपी मॉर्गन ने 11% कर दिया है। और जेपी मॉर्गन ने पहले जो है वो भारत की दर कितनी बता रखी थी, 13% बता रखी थी 2022 में। इसी तरीके से जो है एक संस्था और है जिसका नाम जो है वो सिटी रिसर्च है, इन्होंने भी भारत की जीडीपी जो है वो दर का अनुमान घटाकर 12% कर दिया है और पहले इन्होंने कितना बताया था, 12.5% बताया था। तो ये जीडीपी में जो गिरावट है वो अनुमानित जो है वो जो आंकड़े पहले बताए गए उससे 2% जो है वो यहाँ पे अनुमानित आंकड़ा जो है वो अलग-अलग एजेंसियों ने भारत की ग्रोथ का कम कर दिया है यहाँ पे।
तो अब अपन अगली जानकारी पे चलते हैं। देखो, वायु प्रदूषण से हर साल सात लाख करोड़ की जो है वो भारत को चपत लग रही है और ये रिपोर्ट क्लीन एयर फंड और सीआईआई ने जो है वो यहाँ पे जो है दोनों ने मिलकर ये रिपोर्ट जो है वो जारी की है। इस रिपोर्ट में ये बताया गया है कि वर्ष 2019 के अंदर भारत के अंदर 17 लाख लोगों की अकाल अकाल मृत्यु हुई है और इस अकाल मृत्यु के अंदर ये भारत के कुल मौतों का 18 प्रतिशत हिस्सा है और आने वाले के समय के अंदर ये आंकड़ा और भी बढ़ेगा यहाँ पे। इसके बाद में यहाँ पे एक जानकारी यहाँ पे और ध्यान रखनी है कि IT जो क्षेत्र है यहाँ पे, अब IT क्षेत्र यहाँ पे जो है वो बाहर से अपना निवेश जो है वो बढ़ना चाहिए, लेकिन IT क्षेत्र को प्रतिवर्ष 1.3 अरब डॉलर का जो है वो नुकसान यहाँ पे हो रहा है और ये नुकसान दिन प्रतिदिन जो है वो बढ़ता चला जाएगा यहाँ पे। और बताया जा रहा है कि यह आंकड़ा जो है 2030 तक लगभग जो है इस नुकसान का आंकड़ा दुगना हो जाएगा। भारत एक दशक में दुनिया का पांचवा सबसे जो है वो प्रदूषित जो है वो देश बन गया है यहाँ पे। यदि आप विश्व स्तर पे बात करेंगे तो भारत जो है वो टॉप फाइव कंट्रीज में है जो सबसे ज़्यादा प्रदूषित है। यदि आप शहरों की बात करेंगे यहाँ पे दुनिया में तीस सबसे प्रदूषित शहरों की बात करेंगे तो भारत जो है वो इक्कीसवें नंबर पर यहाँ पे है। तो ये हालात जो है वो दिन प्रतिदिन देश के खराब होते चले जा रहे हैं और जीडीपी का एक अहम हिस्सा बताया जा रहा है कि देश की जीडीपी का जो है वो तीन फ़ीसदी के बराबर ये नुकसान जो है वो हो रहा है देश को। तो आप देख सकते हैं कि प्रदूषण जिसको अपन एक छोटी सी चीज़ कई बार कंसीडर करते हैं, उसकी वजह से काफ़ी सारे लोग जो हैं वो सालाना मर रहे हैं। उस प्रदूषण की वजह से विदेशी कंपनियाँ अपने निवेश को जो है वो भारत में नहीं करना चाहती हैं, क्योंकि लोग कंफर्टेबल नहीं है काम करने के लिए यहाँ पे। तो ऐसी स्थिति लगातार जो है वो देश के अंदर बनी हुई है और इसके अंदर और ज़्यादा हालात खराब आने वाले समय के अंदर जो है वो होंगे, और ज़्यादा अकाल मृत्यु लोगों की होंगी। तो ये बहुत बुरी जानकारी जो है वो यहाँ पे जो है वो है हमारे लिए। इसीलिए प्रदूषण को जो है वो कम से कम करने में आम जनता का जो सहयोग हो सकता है वो हम हमारे द्वारा किया जाना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाए जाने चाहिए ताकि इस स्थिति को थोड़े स्तर तक जो है वो अपन नियंत्रित यहाँ पे कर पाएँ। इसके बाद में जो है वो प्राइवेट व्हीकल्स और जो गवर्नमेंट व्हीकल्स है उनके कॉमर्शियल जो है वो एक स्क्रैप पॉलिसी, अपन को व्हीकल स्क्रैप पॉलिसी भारत सरकार ने इसी साल के बजट में जारी की थी। तो देश के सभी पंद्रह साल पुराने सरकारी वाहन जो है हटेंगे, यानी एक अप्रैल 2022 से जो है विभाग अपने 15 साल से अधिक पुराने वाहनों के पंजीकरण नवीकरण को नहीं करा पाएंगे यहाँ पे। तो ये स्थिति यहाँ पे बताई गई है कि इनका नवीनीकरण यहाँ पे नहीं होगा। देखो, प्राइवेट व्हीकल्स जो भी यहाँ पे भारत के अंदर जो है वो मौजूद है यहाँ पे, उनको ये समय दिया गया है 20 वर्ष का, यानी 20 वर्ष से ऊपर ये व्हीकल जो है वो रोडों पे नहीं चलेंगे। इसके अलावा जब आप कॉमर्शियल व्हीकल की बात करते हैं यहाँ पे, तो उनको ये समय दिया गया है 15 वर्ष का। तो यहाँ पे ये जानकारी आपको ध्यान रखनी है। और 1 अप्रैल 2022 से ये ऐसे सरकारी जो दफ्तरों के अंदर व्हीकल हैं उनका नवीनीकरण जो है पंजीकरण का नहीं हो पाएगा। ये सरकारी आदेश अभी हाल ही के अंदर दिए गए हैं। इसके बाद में आपने थोड़े दिन पहले देखा होगा कि लैंसेट एक बड़ी पत्रिका है मेडिकल के क्षेत्र में, उसने ये घोषणा की थी कि कोविड नाइन्टीन का जो नया म्यूटेंट है, डबल म्यूटेंट जिसको अपन बोल रहे हैं, वो हवा के माध्यम से भी फैल रहा है और लोगों को संक्रमित कर रहा है। और इसी पत्रिका ने यह बताया कि भारत में जून में हर दिन लगभग ढाई हजार से ज़्यादा मौतें होने की आशंका कोविड से बताई जा रही है। तो आने वाला समय जो है वो बहुत दुखदाई हो सकता है। हो सकता है कि लोग अपने जो है वो किसी रिश्तेदार को खो रहे होंगे, तो अपन को सजग रहने की आवश्यकता है और कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर यहाँ पे सभी लोगों को अपनाने की आवश्यकता है। कुछ करंट अफेयर को यहाँ पे समराइज किया गया है, जिसमें अपना पहला पॉइंट इकोसाइड बिल को लेकर है। देखो, इकोसाइड बिल जो है वो फ्रांस के द्वारा जारी किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। और इस बिल को तोड़ने पर 10 साल तक की सजा है और 4.5 मिलियन जो है वो यूरो का यहाँ पे खामियाजा भी या पेनल्टी के तौर पर भी देना पड़ सकता है। एनवायरमेंटल डैमेज को रोकने के लिए ये वहाँ पे बनाया गया है। इसके बाद में इंडिया और जर्मनी ने एक प्लास्टिक पॉल्यूशंस को रोकने के लिए एक समझौता किया है यहाँ पे, cities combating plastic entering marine environment को लेकर। और ये प्रोजेक्ट का यहाँ पे एम है enhancing practices to prevent plastic from entering the marine environment, यानी जो है वो समुद्री जो जीव जंतु हैं या जो जीवन है यहाँ पे अलग-अलग जीवों का, उसको यहाँ पे नुकसान नहीं पहुँचाया जाए प्लास्टिक की वजह से जो हो रहा है यहाँ पे, तो उसको रोकने के प्रयास यहाँ पे किए जा रहे हैं। कुछ सिलेक्ट यहाँ पे स्टेट किए गए हैं, जैसे उत्तर प्रदेश, केरला, अंडमान निकोबार आइलैंड को, कुछ शहरों को यहाँ पे जो है वो आइडेंटिफाई किया गया है उसके लिए Kanpur, Kochi, Port Blair for period of three and half years, यानी लगभग साढ़े तीन साल तक इस जो है वो समझौते के तहत यहाँ पे काम किया जाएगा। इन दोनों देशों के साझा प्रयास यहाँ पे रहेंगे। इसके बाद में यूनियन मिनिस्टर प्रहलाद सिंह पटेल, जो कि संस्कृति और पर्यावरण मंत्रालय से जुड़े हुए हैं यहाँ पे, इन्होंने जो है वो एक पहली अपने आप में एक ऑनलाइन एग्जीबिशन रामायण की जो है वो उसका इनॉग्रेशन किया था, जिसमें 49 पेंटिंग्स जो है वो यहाँ पे एग्जीबिट, एग्जीबिट की गई और जो है वो नई दिल्ली के अंदर नेशनल म्यूजियम के अंदर इनको प्रदर्शित जो है वो किया गया।
एक महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पे आपको और ध्यान रखनी है। विश्व स्तर पे वर्ल्ड एनिमल वैक्सीन डे जो है वो 20 अप्रैल को मनाया जाता है। अभी आपने थोड़े दिन पहले ही एक नाम सुना होगा, कॉर्नीवैक। कॉर्नीवैक जो है वो कॉव एक जो है वो कोरोना वायरस का जो है वो टीका है जो पशुओं के लिए जो है वो बनाया गया है। तो स्पुतनिक 5 जो कि रसिया के द्वारा बनाया गया है, उसी देश के द्वारा यहाँ पे कॉर्नीवैक जो है वो वैक्सीन जानवरों के लिए भी रसिया ने तैयार पहला किया है विश्व के अंदर। इसके बाद में आज की अपनी अंतिम स्लाइड है ये, इस पे देखते हैं कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन को लेकर सरकार ने 4500 करोड़ रुपए जो है वो यहाँ पे अप्रूव किए हैं, क्रेडिट टू सीरम इंस्टीट्यूट को दिए हैं ये, और भारत बायोटेक को जो है वो ये राशि यहाँ पे दी गई है। इसमें से 3000 करोड़ रुपए एसआईआई यानी serum institute of India Pune को दिए गए हैं, और ये किसका निर्माण करेगी? कोविशील्ड का जो है वो निर्माण करेगी। जबकि 1500 करोड़ रुपए भारत बायोटेक को दिए गए हैं, और ये किसका निर्माण करेगी? कोवैक्सीन का निर्माण यहाँ पे करने वाली है। इसके बाद में देखो अमेजॉन इंडिया ने ये घोषणा की है कि भारत में 10 लाख से ज़्यादा लोगों को ये टीका लगाने की वाली लागत को वहन करेगी ये, यानी जो है वो सीएसआर एक्टिविटीज़ में जो है वो लोगों को टीका लगवाने का काम करेगी। इसके बाद में टेक्नो जो है, जो कि एक स्मार्टफोन जो है वो कंपनी है, आयुष्मान खुराना को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। जस्ट डायल के ब्रांड एम्बेसडर रणवीर कुमार जो है वो यहाँ पे बने हैं। आरबीआई ने एक दोबारा से नियुक्ति को जो है वो यहाँ पे हरी झंडी दिखा दी है मुरली नटराजन को, जो डीसीबी बैंक के एमडी एंड सीईओ दोबारा बने हैं। इसके बाद में एक प्रसिद्ध रेडियोलॉजिस्ट काकराला सुब्बा राव, इनका निधन हो गया है हाल ही के अंदर। फॉर्मर इंटीरियर मिनिस्टर जो है किम बू क्वान, ये एक नई नियुक्ति हुई है प्रधानमंत्री के तौर पर साउथ कोरिया के अंदर एक नई नियुक्ति इनकी जो है वो की गई है। इसके बाद में एक कन्नड़ा राइटर हैं, यहाँ पे कन्नड़ भाषा के लेखक हैं प्रोफेसर जी वेंकट सुबे, ये जो है वो अभी हाल ही के अंदर 107 साल की उम्र में इनका निधन हो गया है। इसके बाद में रशिया जो है वो 45 साल बाद में एक ल्यूना 25 जो है वो मार्स मिशन को यहाँ पे जो है वो भेजने जा रहा है। यहाँ पे पहले जो है वो उन्नीस सौ छिहत्तर के अंदर जो है इन्होंने भेजा था ल्यूना 25 को, तो ल्यूना 25 जो मिशन सॉरी 24 को, और अभी जो है वो 25 मिशन जो है वो भेजा जा रहा है। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पे कि रसिया के द्वारा जो है वो इसको भेजा जा रहा है। तो ये आज के महत्वपूर्ण करंट अफेयर थे जो मैंने आपके सामने जो है वो समराइज करने का प्रयास किया। आपको ये सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा सेशन को शेयर और लाइक करने का प्रयास करें। कल अपनी फिर से मुलाकात होगी नए करंट अफेयर के साथ, नई जानकारियों के साथ अपन फिर मिलेंगे। आपको वीडियो को समय देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।